हेलो स्टूडेंट्स, आज हम E.V.S. पढ़ E.V.S. में हमारा आज का विषय है परिवार। परिवार हम दो तरह के होते हैं, एकल परिवार और संयुक्त परिवार। सबसे पहले हम देखेंगे एकल परिवार। एकल परिवार वह परिवार जिसमें माता पिता और उनके बच्चे ही रहते हैं, यानी कि मम्मी पापा और उनके बच्चे रहते हैं। उसके बाद है संयुक्त परिवार। संयुक्त परिवार कौन सा परिवार होता है? वह परिवार जिसमें माता पिता उनके बच्चों के साथ चाचा चाची, दादा दादी और अन्य सदस्य रहते हैं, जैसे ताऊ ताई या उनके बच्चे। ठीक है। अब एकल परिवार क्योंकि वहां पे थोड़े रहते हैं मम्मी पापा और बच्चे सिर्फ, इसलिए वो परिवार छोटे परिवार होते हैं। जो संयुक्त परिवार होते हैं वो बड़े होते हैं क्योंकि वहां पे ज्यादा लोग रहते हैं, मम्मी पापा, उनके बच्चे, भाई बहन, चाचा चाची, दादा दादी, बहुत सारे लोग रहते हैं, तो इसलिए वो बड़े परिवार होते हैं। अब हम समझते हैं इस बात को एक उदाहरण से। जैसे हमारे स्कूल में पढ़ने वाला जो शौर्य है वो उस अपने घर में सिर्फ अपने मम्मी पापा और बहन के साथ ही रहता है, यानी कि उस घर में केवल चार सदस्य रहते हैं, शौर्य, शौर्य की बहन और उनके मम्मी पापा, तो वो है एकल परिवार। और दूसरा हम देखते हैं रिया के बारे में। रिया अपने माता पिता यानी कि मम्मी पापा, चाचा चाची और उनके जो बच्चे हैं मन्नत, उपासना और उनकी दादी माँ, सब एक ही घर में रहते हैं, तो उसका परिवार संयुक्त परिवार है। ठीक है। और इसके लिए एक पिक्चर भी बनाई है, ये पिक्चर आपने अपनी कॉपी पे बनानी है। ये एकल परिवार की बनाई है, ये संयुक्त परिवार की बनाई है। एकल परिवार में दोबारा देखते हैं कौन कौन रहता है, माता पिता, भाई बहन। और संयुक्त परिवार में माता पिता, भाई बहन, दादा दादी, चाचा चाची और उनके बच्चे, ये सब रहते हैं।